आज मैं आपको जिस मूवी को एक्सप्लेन करूंगी वो 2020 में रिलीज हुई। इसमें तीन कैरेक्टर्स हैं, मेजर रोल प्ले कर रही हैं एडना, एडना की बेटी के और के की बेटी सैम। मूवी की स्टार्ट होते ही हम एक बूढ़ी औरत को देखते हैं जो कि अपने आपे में नहीं होती है और शॉवर का टैप खुला होने की वजह से पूरे घर में पानी भर रहा था। तभी सीन चेंज होता है और हम के और उसकी बेटी सैम को कार में एडना के घर जाते देखते हैं। पुलिस इंस्पेक्टर मिक एल्डर की वॉइस कॉल में मिक के को बता रहा था कि पड़ोसियों ने एडना को काफी दिनों से घर में नहीं देखा है और वो उसे ढूंढ रहे हैं। अगर के को उसकी माँ के बारे में कुछ भी पता हो तो उसको बता दे। के और उसकी बेटी सैम अपनी माँ के घर पहुँचते हैं पर उन्हें कोई नहीं मिलता। सैम अपनी ग्रैंड माँ को आवाज लगाती है मगर अंदर कोई नहीं था। सैम गेट के डॉग होल से घर के अंदर घुसती है और अंदर दरवाजा खोलती है। अंदर के और सैम एडना को पूरे घर में ढूंढते हैं पर वो कहीं नहीं मिलती। तभी के कुछ देर बाद इंस्पेक्टर से मिलने जाती है, जहां इंस्पेक्टर के से पूछता है कि क्या उसकी माँ किसी मेंटल प्रॉब्लम में थी या बात कुछ और है। के बताती है कि पिछले साल क्रिसमस में उसकी माँ एडना ने घर का नल खुला छोड़ दिया था, जिसकी वजह से पूरे घर में पानी भर गया था और बहुत वक्त से उसने अपनी माँ से बात नहीं की है। तभी सीन चेंज होता है और कंबल लेते वक्त सैम को प्लास्टिक के मुड़ने की आवाज़ आती है। प्लास्टिक हटाने के बाद उसे कपड़ों के पीछे एक ब्लैक मार्क दिखता है। रात को खाने के वक्त सैम के को बताती है कि उसने अपनी गैलरी का काम छोड़ दिया है और अब वो फिलहाल बार में काम कर रही है। के सैम को बताती है कि वो खुश है कि सैम के के साथ यहाँ आई। अगले दिन पुलिस के साथ मिलके के और सैम दोनों एडना को ढूंढते हैं लेकिन वो नहीं मिलती। रात को सफाई करते हुए के नोटिस करती है कि सिटिंग चेयर अपने से अलग डायरेक्शन में है और बाहर सैम को स्मोकिंग करते वक्त किसी के आने की आवाज आती है। वो लड़का जैमी था जो कि एडना के पड़ोस में रहता था। सैम जैमी से पूछती है कि क्या उसने उसकी ग्रैंड माँ एडना को देखा है। जैमी बताता है कि वो बहुत वक्त से वहाँ आया ही नहीं। सैम जैमी को घर में आने के लिए कहती है मगर जैमी टाल देता है। घर में सफाई के दौरान के को दरवाजे के पीछे से खरोचने की आवाज सुनाई दे रही थी। सैम भी आवाज सुनकर वहाँ आती है तो दोनों को दीवार पर ब्लैक मार्क बना हुआ मिलता है। तभी हमें के जंगल में एक कैबिन के पास दिखती है जिसका दरवाजा अपने आप खुल रहा था। अंदर एक कमरे में एक बॉडी सड़ रही थी। तभी कुछ आवाज की वजह से के की आंख खुलती है और हमें पता चलता है कि वो ख्वाब देख रही थी। के अपनी बेटी सैम के पास आके सो जाती है और घर में पूरी रात दीवारों को खरोचने की आवाजें सुनाई देती हैं। सुबह के की नींद खुलती है और किचन में आवाज की वजह से वो किचन में जाती है। वहाँ के की माँ एडना किचन में चाय बना रही थी। के अपनी माँ के पैरों में ब्लैक मार्क नोटिस करती है। चेकअप के दौरान एडना कम्प्लीटली फाइन दिख रही थी। तभी डॉक्टर उसके सीने पे ब्लैक मार्क नोटिस करते हैं। एडना अपने आप को ठीक बताकर बात को टाल देती है। रात को सैम अपनी ग्रैंड माँ के लिए चाय लाती है, तभी एडना उसे रिंग ऑफर करती है। नीचे बॉक्सेस में सैम को ड्राइंग शीट दिखाई देती है, जिसमें वही कैबिन बना था जो कि के ने अपने ख्वाब में देखा था। सैम के पूछने पर के बताती है कि वो कैबिन उसके ग्रैंडफादर का था जो वहाँ रहते थे, पर प्रॉपर केयर ना मिलने की वजह से वो अपने आप में ही रहते थे, जैसे कि उसकी माँ एडना रह रही थी। आधी रात को के नीचे से आवाज आने की वजह से नीचे जाती है और देखती है कि उसकी माँ एडना नींद में चल रही है। के एडना को उसके कमरे में ले जाती है और एडना बताती है कि उसको बेड के नीचे से आवाजें आ रही हैं और एक बार वो बेड के नीचे से चेक कर ले। पर जैसे ही के बेड के नीचे देखती है तो उसके सर पर एक भारी किताब गिरती है। के को लगता है कि एडना ने जानबूझकर उस पर बुक गिराई है और वो वहाँ से चली जाती है। सुबह के एक ओल्ड एज होम जाती है अपनी माँ के लिए। सैम घर में एडना के साथ टाइम स्पेंड कर रही थी, तभी सैम बताती है कि एडना चाहे तो वहाँ शिफ्ट कर सकती है और एडना उसे मना कर देती है। एडना की नजर सैम की रिंग पर पड़ती है और वो सैम पर रिंग चोरी करने का इल्जाम लगा देती है। तो दोस्तों, अब आपको पता चल रहा होगा कि एडना कितना अजीब बिहेव कर रही होती है, वो बातों को भूल जाती है। अगले सीन में एडना सैम को बताती है कि ये घर बस आखिरी विरासत है जो उसके पास है। फिर वो सैम को घर में रहने के लिए हाँ कर देती है। रात को के को फिर वही कैबिन वाला ख्वाब नजर आता है जो पिछली बार उसने देखा था। सुबह सैम एडना को खुद से बात करते हुए देखती है। पूछने पर एडना उसे कमरे से बाहर निकाल देती है। सैम जैमी के घर जाकर उसके डैड से पूछती है कि वो एडना से दूरी बनाकर क्यों रखते हैं। जैमी के डैड उसको बताते हैं कि एक दिन जैमी और एडना हाइड एंड सीक खेल रहे थे। जैमी अलमारी में छुप जाता है, एडना उसे अलमारी में लॉक करके भूल जाती है। जैमी कई घंटे अलमारी में चिल्लाता रहता है और इसीलिए बस हम एडना से थोड़ी दूरी बनाकर रखते हैं। अगले सीन में के एडना को घर से बाहर जाते देखती है। बाहर एडना कुछ फोटोज को खा रही होती है। के उससे फोटोज लेने की कोशिश करती है पर एडना उसकी उंगली काट लेती है। तभी एडना फोटोज को मट्टी में दबाकर भूल जाती है। घर में सैम उस लॉक दरवाजे के अंदर जाती है पर बाहर आते वक्त वो अजीब चीजें नोटिस करती है और वो वहीं फंस जाती है। काफी कोशिश के बावजूद वो दरवाजा ढूंढ नहीं पाती है। के और एडना घर आते हैं। घर के अंदर आते ही एडना अपने कपड़ों में ही यूरिनेट कर लेती है। कुछ देर बाद के नोटिस करती है कि एडना बाथरूम से बाहर नहीं आई और बाथरूम के मिरर से देखने पर के देखती है कि एडना टब खुला छोड़कर अपने सीने पे बने ब्लैक मार्क पर चाकू मार रही है और अचानक एडना बाथरूम से बाहर एक अंधेरी जगह चली जाती है और पीछे से के एडना के पास जाती है पर एडना कम्प्लीटली डेमन में बदल चुकी थी। के वहां से भाग के सैम के चिल्लाने की आवाज सुनकर उसके पास भागती है पर एडना उन पर हमला कर देती है। के लोहे की रॉड से एडना को मारकर जख्मी कर देती है पर बाहर भागते वक्त के अपनी बेटी सैम को कहती है कि वो अपनी माँ को अकेला नहीं छोड़ सकती और फिर वो अपनी माँ को उठाकर कमरे में ले जाकर उसकी स्किन उतारने लगती है और उस स्किन के नीचे एक ब्लैक डेविल होता है और इसके बाद के एडना के जिस्म को बेड पर लिटा देती है और खुद भी वहीं लेट जाती है। यही देखकर सैम भी वहीं अपनी माँ के पास लेट जाती है और यहीं पर ये मूवी दी एंड हो जाती है। सो गाइस, एंड्स के सीन से हमें ये पता चलता है कि जब के के पास भागने का मौका था वो नहीं भागती और बेसिकली वो अपनी माँ के मॉन्स्टर बिहेवियर से भाग रही थी, हालांकि अपनी माँ से नहीं। एट लास्ट जब के अपनी माँ की स्किन निकालती है तो ये सीन हमें ये बताता है कि अब उसकी माँ एडना अपनी फेक आइडेंटिटी से थक चुकी थी और उसका वीक डेमन डिमेंटिया की वजह से वो कितनी वीक हो गई है ये बताता है। और के, सैम और एडना सेम बेड शेयर करते हैं। बेसिकली ये सीन हमें ये बताता है कि जैसे एडना का फेट डिसाइडेड था, ये बात के जान गई थी कि उसके साथ भी आगे यही होगा और उसकी बेटी भी सेम फेट से सफर करेगी, इसीलिए वो तीनों सेम बेड पर लेटकर बर्डन को शेयर कर रही थी। और अब आपके दिल में ये सवाल आ रहा होगा कि एडना ऐसा बिहेव क्यों कर रही थी, तो मैं आपको बताती हूँ। दोस्तों, एडना को डिमेंटिया की बीमारी थी और डिमेंटिया है क्या? डिमेंटिया एक डिसीज है जिसमें इंसान मेमोरी बैक टू बैक खोता रहता है और उसके बिहेवियर में चेंज आने लगता है और इंसान को डेली एक्टिविटीज में प्रॉब्लम होने लगती है। दोस्तों, इस फैमिली में dementia generation to generation travel कर रहा था। सैम को भी उसकी माँ के ने बताया था कि उसके ग्रैंडफादर भी इस बीमारी में मुब्तला थे और एडना के घर में स्कैरी चीजें हो रही थी और वो कुछ नहीं डायमेंटिया को ही नेगेटिव रूप में दिखाया गया है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel few minutes movies को सब्सक्राइब करना।